इनके एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है हम दिखाते हैं सरकारी विभाग की लेटस्ट खबरे वा आदेश हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकॉन को कर ले सलेक्ट ताकि सबसे पहले हमारी जानकारी का नोटिफिकेशन आप तक पहु कारे के बाद प्रदेश के शिक्षकों ने अप्यक्षाएं सामने रखती है शासकीर शिक्षक संगठन ने नए साल में नए सरकार से कई उम्मीदे लगा रखी है संगठन के पदाधिकारी कहते हैं कि मुख्यमंत्री पिछले कार्यकाल में शिक्षा महकमा ही देखते रहे हैं इसलिए वे सरकारी संस्थाओं और शिक्षकों की जरूरते समझते हैं ऐसे ही स्कूल शिक्षा भी हमें नजदीक से समझते हैं संगठन के कारेकारी अध्यक्ष उपेंद्र कोशल ने बताया कि प्रदेश के सरकारी स्कूलों में भौतिक संसाधनों का अभाव है, बच्चों को समय पर मूलभूत सुविधाय उपलब्ध नहीं हो रही है, शासन के आदेशों का जमीनी स्तर पर क्रियानवयन नहीं हो रहा ह वहीं, शिक्षक संवर्क को भी अपनी समस्याओं और मांगों के निराकरण का लंबे समय से इंतजार है, वे पदोननती, क्रमोननती, नियुक्ती दिनाक से वरिष्टता, वेतन विसंवितिया सहित अनेक सेवा शर्तो संबंधी समस्याओं से पीडित है, ऐसे में पर नई सरकार के गठन पर शिक्षकों की मुख्यमंत्री एवं नई शिक्षा मंत्री से आशा है कि लंबित समस्याओं का निराकरण समय सीमा में हो सकेगा झाल